आप लोग दिन राद दोड कर रहे हैं, आप अपने स्वास्त की भी चिंता कीजिए, पानी बहुत पीना चाहिए, इतना ज़्यादा पानी पीएंगे, तो आपको बहुत स्वास्त के लिए पे ठीक रहेगा, महाराष्टर जाना है, पिल्टे लंगना जाना है, तो इतने कम में मैं ज्यादा बात तो नहीं कर पाऊंगा, इत गर्मी में आप लोग दिन राद दोड कर रहे हैं, आप अपने स्वास्त की भी चिंता कीजिए, और क्योंकि चुनाव के दिनों में पत्रकार साथियों को दिन राद दोडना पड़ता है, मेडिया की कॉंपेडिशन भी इतनी है, कि आपके वो समय से आगे दोड़ना पड़ता है, मैं तो यही प्राशना करूंगा आप सब पुराने साथियों को, कि अपने स्वास्त का जुरूर ध्यान रखे, और मैं हमेशा कहता हूँ कि पानी बहुत पीना चाहिए, इतना जादा पानी पीएंगे, तो आपको बहुत स्वास्त के लिए पे ठीक रहेगा, और एनर्जी भी मैंटेन रहती है, आज तीसरे चरण का मद्दान है, मैं देश वास्यों को विशेश रुप से आगर करूंगा, कि लोक्तंत्र में मत्दान, इस सामान्य दान नहीं है, हमारी देश में दान का एक महत्मय है, और उसी भाव से देश वास्यों ज्यादा से ज्यादा मत्दान करें, आज तीसरे चरण का मत्दान है, अभी और करीब करीब तीन सप्ता चुनावा भ्यान चलेगा, चार मत्दान के दौर आगे भी हैं, मेरा गुजरात में मत्दार के नाते यही एक जगा है, ज़ा मैं रेगुलर मत्दान करता हूँ, और अमित भाई यहां से भारतिय जन्ता पार्टी के उमिद्वार के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं, मैं कल रात को ही आंदर से आया हूँ, अभी गुजरात में हूँ, मत्दप्रदेश जाना है, महाराष्टर जाना है, पिर्टेलंगना जाना है, तो इतने कम सबे में मैं ज़्यादा बात को नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं गुजरात के मत्दाताओं को भी और देश के मत्दाताओं का भी रुदय से अभार वेक्ते करता हूँ, जो उत्साव उमंग से मत्दान में हिसा लेते हैं, हम लोगों ने देश में भारत की चुनावी प्रक्रिया एक ऐसी है, चुनावी मैनेजमेंट कैसा है, और दुनिया के लोक्तंत्र के लिए, ये बहुत ही बड़ा सीखने योग एक्जामपल है, दुनिया की बड़ी-बड़ी उनिवर्सिटी ने केस्टेडी करना चाहिए, आद दुनिया में करीब 64 कंट्रीज में चुनाव है, उन्च सब का कंपरिजन करना चाहिए, और ये वर्ष एक प्रकार से लोक्तंत्र का उत्सव नजर भारत में, पुरी दुनिया में है, और भारत ने दुनिया में जो भी अच्छी चीजे है, वो चुनावी वबस्ता में विच्षित की है, और मैं मानता हूँ कि इलेक्षन कमिशन इसके लिए बहुत-बहुत अभिनंदन का अधिकारी है, आप सब मिडिया के मित्र तो अब भारत में 900 से ज़्यादा TV चैनल से है, 5000 से ज़्यादा देहिनी का अख़बार निकलते हैं, और वो तो पुरी तरह चुनाव के रंग में रंग जाते हैं, और इतलिए हर एक का प्रयास, और यही मंथन है जो लोगतंत्र को भी मजबूत करता है, और देश को भी मजबूत सरकार देता है, तो मैं इसमें योगदान देने वाले एक लोगतंत्र के महा यग्य में, जो भी जितनी आहूती दे रहा है, सब अभिनंदन के अधिकारी है, मैं फिर से देश वासियों को यही कहता हूँ, कि आज गुजरात में और जहां जहां चुनाव का मद्दान का दिवस है, भावत भारी मात्रा में मद्दान करें, लोगतंत्र के परवो को मनाएं, उत्सव के रुप में मनाएं.